दोस्तों, आज हम Evrynet के बारे में बात करेंगे। इस प्लेटफॉर्म के बारे में खास ये है कि अब अगर आप अभी देख रहे हैं कि डीफाई के ऊपर इतना सारा लेंडिंग है, 110 120 बिलियन डॉलर का टोटल वैल्यू लॉक्ड है, इतने सारे आईडीओज आ रहे हैं और वो ज़्यादातर आईडीओज दोस्तों हमेशा ETHEREUM बेस्ड या BSC बेस्ड प्लेटफॉर्म्स पर ही बनते हैं। बहुत ज़्यादा हाई गैस फीस होती है। अगर आप मेरे चैनल को क्लोजली फॉलो कर रहे हैं तो बहुत सारे कॉइन्स मैं आपको सजेस्ट करता हूँ जो काफ़ी ग्रो भी करते हैं और उसमें से पैसा निकालते हुए आपको पाँच दस बीस परसेंट गैस फीस देनी पड़ती है। Evry Finance उस सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है और उसके अलावा भी बहुत सारी फीचर्स हैं जो अगर आप गौर से देखें तो आपको पता चलेगा कि Evry Finance प्लेटफॉर्म जो है वो कल को डीफाई के प्लेटफॉर्म में यानी कि डिसेंट्रलाइज्ड प्लेटफॉर्म के मामले में ETHEREUM, बाईनैंस और काफ़ी हद तक SOLANA को भी टक्कर दे सकता है। तो मेरे ख्याल से ये वीडियो इंपॉर्टेंट होगी। इस वीडियो से या Evry Finance से आप 100 गुना 500 गुना की अपेक्षा मत कीजिए। इन ऑल रियलिटी ये 3-4 गुना हो सकता है अगले कुछ महीनों में। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल के सदस्य नहीं हैं तो बिल्कुल फ्री है चैनल, हम कभी भी किसी से पेड गुजारिश नहीं करते हैं। आप बेल आइकन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और चैनल का फ्री हिस्सा बन सकते हैं इस तरह के और मज़ेदार, इंपॉर्टेंट और इंफॉर्मेटिव कंटेंट को हासिल करने के लिए। Evrynet क्या है दोस्तों, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक इंटेलिजेंट फाइनेंशियल प्लेटफॉर्म है जिसपे आप सेंट्रलाइज्ड और डिसेंट्रलाइज्ड दोनों तरह की एक्सचेंजेस बना सकते हैं। पहले सेंट्रलाइज की बात करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं <clears throat> कॉइन डीसीएक्स, बाईनैंस, इस तरह के एक्सचेंजेस जो हैं वो सेंट्रलाइज्ड हैं और वो सब एक्सचेंजेस जो हैं वो किसी ना किसी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट प्लेटफॉर्म पे बनी हुई हैं। जैसे हम अपनी कॉइन डीसीएक्स की बात करें, वजीर एक्स की बात करें, ये सब BSC पैड पर बने हुए हैं, यानी कि बाईनैंस स्मार्ट चेन के ऊपर बने हुए हैं और इसके कारण जो भी आपकी गैस फीस लगती है, जो भी स्टेकिंग रिवॉर्ड लगता है, वो बाईनैंस के अंतर्गत लगता है। Evrynet जो है वो इंडिपेंडेंट इंटरऑपरेबल बन रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो भी प्लेटफॉर्म <coughs> ऑलरेडी बाईनैंस या ETHEREUM के ऊपर बेस्ड है वो इस पर ऑपरेट कर सकते हैं। तो और इसमें बेसिकली टेंडरमिंट कंसेंसस प्रोटोकॉल है, ये नया है। यहाँ पर मैं बात करूंगा प्रूफ ऑफ स्टेक है। जैसा आप जानते हैं ETHEREUM पे अभी भी प्रूफ ऑफ स्टेक नहीं आया, इसी कारण से टेंडरमिंट के कारण ये लोग दावा कर रहे हैं कि इनकी गैस फीस कम होगी इस पे, क्योंकि प्रूफ ऑफ स्टेक है। प्रूफ ऑफ स्टेक और प्रूफ ऑफ वर्क में अगर आपको फर्क नहीं पता है तो प्रूफ ऑफ वर्क में सारे नोड्स, सारे वैलिडेटर, सारे माइनर्स एक ही प्रोजेक्ट के लिए काम कर रहे होते हैं। और प्रूफ ऑफ स्टेक में आप पहले कॉइन को स्टेक करते हैं तब आपको वो प्रोजेक्ट मिलता है माइनिंग का। तो इसमें गैस फीस कम लगती है, इसमें एक माइनर जो है वो केवल एक ट्रांजेक्शन या एक फीस के बारे में बात आ, काम कर रहा है। और स्टैटिक गैस प्राइस मॉडल, मतलब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ETHEREUM, SOLANA सबकी गैस फीस फ्लक्चुएट करती है depending on traffic on the network. यहाँ पर जो है वो हर समय एक ही गैस फीस रहने वाली है। ये बहुत ही रेवोल्यूशनरी चीज़ है जो ये कर रहे हैं। और भी बहुत सारी अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज है दोस्तों। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट रेडी है ये, जो करदानो के ऊपर अभी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आया था और उसके कारण इतना हाइप हुआ था। तो ये Evrynet एक बिल्कुल ही नया प्लेटफॉर्म है। <clears throat> इसको हम लेयर वन नहीं बोलेंगे, ना ही लेयर टू बोलेंगे, ये अपने आप को लेयर 1.5 प्लेटफॉर्म बताता है। अगर आप देखें इसका रोड मैप जो है 2020-21 में काफ़ी डेवलपमेंट ऑलरेडी हो चुकी है। आगे आने वाला जो इसका रोड मैप है क्वार्टर थ्री खास खासकर इस साल में जो अभी समय चल रहा है तब इनका टेस्ट नेट लॉन्च होने वाला है और दिसंबर के आसपास इनका लॉन्च पैड लॉन्च होगा। ऐसे टाइम पे हमने देखा है जब मेन नेट मेन नेट किसी भी प्रोटोकॉल का मेन नेट लॉन्च होता है तब उसमें ज़्यादा अच्छा पंप आता है। इसीलिए मैं Evry Finance के ऊपर ध्यान रख रहा हूँ, Evry Finance के नेटिव टोकन को ध्यान में रख के चल रहा हूँ और ई वी आर वाई उसका नेटिव टोकन है और उसके प्राइस को आप भी निगाह में रख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि किसी समय कोई पर्टिकुलर जो मैंने आपको रोड मैप दिखाया, किसी रोड मैप की दिन तारीख आने वाली है, इनके ट्विटर चैनल को फॉलो करें जो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। फॉलो करें वो क्या बोल रहे हैं। अगर वो कहें कि हमारी कुछ लॉन्च आने वाली है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आने वाला है, मेन नेट लॉन्च होने वाला है, तो उसके आठ दस दिन पहले मैं इन तरह इस तरह के कॉइन्स को खरीदता हूँ। अभी मैं E V R Y coins को नहीं खरीद रहा हूँ, पर इस तरह से मैं निगाह रखूंगा। जैसे मेरे से एक अपॉर्चुनिटी मिस हो गई, <clears throat> Evry Finance करके इन्होंने ऑलरेडी एक डैप लॉन्च कर दी है जो कि बेसिकली यूनिस्वैप या बाकी स्वैपिंग प्लेटफॉर्म या बाकी डीफाई प्लेटफॉर्म्स की सारी फीचर्स रखता है। और एक एडवांटेज क्या होगी, क्योंकि लोग ये गैस फीस है, फिक्स्ड गैस फीस है, अ, इसलिए इसमें यूसेज ज़्यादा होगा। मैं आपको कह रहा था कि मैं एक टाइमलाइन मिस कर गया, इसका आज ही लॉन्च हुआ है तो मैं कुछ चौबीस घंटे पीछे हूँ, माफ़ी चाहूँगा आपसे। बट वही मैं आपको रोड मैप इसलिए दिखाता हूँ ताकि आप लोग सब मिलके इन प्रो-, इन प्रोटोकॉल्स का रोड मैप फॉलो करें और मुझे भी बताएं, क्योंकि मेरे पास भी एक लिमिटेड समय है, मेरे पास एक फुल टाइम नौकरी है, पर इस, इन, इस, इस तरह की चीज़ों के लिए टाइम निकालना मुश्किल रहता है। पर मैंने, अ, काफ़ी पहले इनके ट्विटर चैनल को फॉलो कर लिया था, उससे ही कल मुझे नोटिफिकेशन आई कि इनका जो है डी फाई प्लेटफॉर्म, इनका पहला, अ, अ, decentralised finance app, swapping platform, अ, यील्ड फार्मिंग प्लेटफॉर्म आज लॉन्च हो रहा है। तो आज मुझे थोड़ा सा इसके प्राइस में पंप आता हुआ दिख रहा है। बट एनीवेज आप कभी भी हाई पे मत खरीदिए, आप इन क्रिप्टो करेंसीज के नेचर जानते हैं, जब ऐसी कोई न्यूज़ आती है तो ये ऊपर जाते हैं, फिर डेफिनेटली उसके बाद मोमेंटम थम जाता है, लोग प्रॉफिट बुक करने लगते हैं, फिर, फिर दोबारा नीचे आता है। तो आप उस मौके की तलाश में रखें जब <clears throat> ई वी आर वाई का टोकन जो है थोड़ा सा विश्राम करे, थोड़ा सा ठंडा पड़ के नीचे गिरे, और उस समय जो है हम इसको ग्रैब करेंगे। <clears throat> साथ ही साथ आप जानते हैं जिन प्रोजेक्ट्स को मैं क्लोजली फॉलो करता हूँ उन प्रोजेक्ट्स के लिए मैं दोबारा से भी वीडियो बनाता हूँ ताकि आप लोगों को लेटेस्ट न्यूज़ भी पता चले। तो डेफिनेटली अगर मेरा और मेरी टीम का इस पर निगाह है तो मैं डेफिनेटली आपको वापस आके, अ, इसके ऊपर और अपडेट दूंगा। आज ये प्रोजेक्ट जो है सोलह परसेंट अप है, करीब चालीस सेंट्स पे चल रहा है, आप नोट कर लीजिए। ये ऑल्दो ये ऑलरेडी जो है, अ, बावन सेंट से आज नीचे गिरा है। आज मेरे ख्याल से कल सुबह, कल रात को ये फिफ्टी टू सेंट्स से नीचे आया था। और भी काफ़ी अच्छी चीज़ है इसमें दोस्तों, इनका जो है स्टेलर एक्सएलएम की टीम के साथ काफ़ी अच्छा तालमेल है, सेम फाउंडर्स हैं, तो एक्सएलएम के ऊपर ये लोग काफ़ी अच्छा स्टेकिंग रिवॉर्ड दे रहे हैं। जो एक्सएलएम होल्डर्स, काफ़ी सारे होल्डर्स हैं, एक्सएलएम आर्मी कहते हैं इसको हम, स्टेलर आर्मी, उनके पास कहीं पर भी ये मौका नहीं है कि वो स्टेलर को, अ, स्टेक करके अच्छा खासा एपीवाई प्राप्त कर सके। तो क्योंकि टीम सेम है तो स्टेलर के ऊपर ये एपीवाई ज़्यादा दे। और भी काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोटोकॉल्स का इन्होंने टाइप किया दोस्तों।
बहरहाल मैं आपको ये बताना चाहता था कि ये नया प्रोजेक्ट है, अभी नवंबर में ही लॉन्च हुआ है। लॉन्च होते ही 60 सेंट पे गया था, आज 51 सेंट से नीचे आया है और अभी अभी भी करीब 40 सेंट पे चल रहा है, जो अभी तक वीडियो बनाने तक 16% का पंप है। <clears throat> जैसा मैंने कहा इनका डीफाई लॉन्च हुआ है, इसलिए इसमें पंप है। मेरी ऐसी, मेरा ऐसा मानना है कि ये गिर कर 30 या 25 सेंट तक जाएगा। आप तब इसको ग्रैब कीजिए, तब इसको अपने पोर्टफोलियो में डालिए। कैसे खरीदना है? खरीदना बिल्कुल सिंपल है। मैंने आपको नीचे वेबसाइट का लिंक दिया है, कोई रेफरल नहीं आपको यूज़ करना है, ना ही आपको किसी के चक्कर में पड़ना है। दोस्तों आप हमेशा याद रखिए, किसी भी यूट्यूबर का अगर आप रेफरल यूज़ करते हैं तो किसी ना किसी तरीके से आप इनडायरेक्टली गैस फीस या कट ऑफ के माध्यम से पे कर रहे हैं। मैं इसलिए आपको प्रेरित करता हूँ कि आप उनकी वेबसाइट पर जाइए, खुद रिसर्च कीजिए, पैनकेक स्वैप पर जाइए अगर मिल रहा है, यूनिस्वैप पर जाइए अगर मिल रहा है। बट यह है कि आप टोकन का नाम सही से डालिए, ई वी आर वाई, और ई वी आर वाई आप सेलेक्ट कर रहे हैं। अगर आप B S C protocol select कर सकते हैं, ETHEREUM सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी तरीके से आपको गैस फीस देनी है, जिस भी प्लेटफॉर्म पे आपके पैसे पड़े हैं वहाँ से आप यू एस डी टी या BSC के टोकन के थ्रू इसको स्वैप कर सकते हैं। ये एक्सचेंजेस पर नहीं मिलता। हाँ, मैं 2 मिनट लेना चाहूँगा उन लोगों के लिए जो हमेशा मैं जब भी नया कॉइन बनाता हूँ वो बोलते हैं सर ये कौन से एक्सचेंज पे अवेलेबल है। <clears throat> आप याद रखिए कोई भी एक्सचेंज होगी, चाहे वो बाईनैंस भी हो, नए कॉइन्स को वो लिस्ट नहीं करती हैं, क्योंकि एक थ्रेशहोल्ड होती है जब एक्सचेंजेस इनको लिस्ट करती है। और जब एक एक्सचेंज लिस्ट कर देगी एक भी कॉइन को दोस्तों, वो कभी 100 गुना, 50 गुना, 200 गुना नहीं होगा, वो 3-4 गुना ही बढ़ेगा। <clears throat> क्योंकि ये सारे जो पंप आते हैं ये प्री एक्सचेंज लिस्टिंग के लिए आते हैं। जब एक अनाउंसमेंट होती है कि ये फला कॉइन जो है ये एक्सचेंज पे लिस्ट होने वाला है, कॉइन बेस पे या कुकॉइन पे, तभी उनमें पंप आते हैं। तो अगर आप वास्तव में 100 गुना, 50 गुना, 20 गुना पंप ढूंढ रहे हैं, हालांकि ई वी आर वाई में मैं आपको ये चीज़ नहीं कंफर्म करूंगा, बट अगर 25-30 सेंट पे आप इसको खरीद पाते हैं तो मेरा मानना है कि इसके पास एक डॉलर तक जाने का बहुत ही ज़्यादा चांस है। इनफैक्ट मैं पूर्ण तरह से श्योर हूँ कि जो इनका रोड मैप दिख रहा है मुझे क्वार्टर वन का, जनवरी तक जो है ये एक डॉलर पार होना मेरे ख्याल से निश्चय है। <clears throat> अगर आप इसको लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म तक रख पाएँ और अगर बिटकॉइन का भी मोमेंटम चालू रहता है तो डेफिनेटली इसमें पंप आना लाजमी है। मेरा नाम है रोहित शर्मा। दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल के सदस्य बनिए अगर आप नहीं है। इसको चैनल को हमें पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स पर लेके जाना है। धन्यवाद। जय हिंद।